साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। हाजिर हूँ मैं एक दिल को छू लेने वाली साखी लेकर। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, मोहन लाल जी और कौशल्या जी के दो जुड़वा बेटे थे, राम और श्याम। दोनों बेटों की शादियों के बाद उन दोनों में हर एक चीज़ का बंटवारा हो चुका था, जैसे कि मकान, जायदाद, संपत्ति और यहाँ तक कि माता पिता का बंटवारा भी। घड़ी में जैसे ही रात के बारह बजे तो राम ने माँ को जल्दी से उनकी छड़ी पकड़ा दी, उधर श्याम ने पिताजी को। मोहनलाल जी और कौशल्या जी को भी पता था कि सोलहवां दिन लगने वाला है, इसीलिए वो दोनों पहले से ही तैयार बैठे थे कि अगर हमें देर हो गई तो बहुओं में लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाएगा। कौशल्या जी ने अपने बेटे राम के घर की चौखट लांघी तो दूसरी तरफ मोहनलाल जी राम के घर में प्रवेश के लिए खड़े थे। कौशल्या जी और मोहनलाल जी दोनों एक दूसरे को आंसू भरी आंखों से देख रहे थे। उन दोनों को लगा था थोड़ी बातें यहीं पर कर लेते हैं, नहीं तो पंद्रह दिनों का इंतज़ार करना पड़ेगा। दूसरी तरफ से राम ने कहा, पिताजी जल्दी अंदर आ जाइए, आपका बिस्तर लगा है। उधर श्याम माँ का हाथ पकड़कर अंदर खींच कर ले गया। राम ने कहा, सो जाइए पिताजी, ये बिस्तर आपका है। माँ ने श्याम से कहा, बेटा थोड़ा पानी पिला दो। तब इस बात पर श्याम ने गुस्से में कहा, लगता है आपको राम की पत्नी ने पानी तक नहीं पिलाया। पंद्रह दिन खत्म तो उसकी जिम्मेदारी खत्म हो गई, अब मैं भी आपको पानी नहीं दूंगा। सुबह तक इंतज़ार करो और अब यूं ही सो जाओ। शायद कौशल्या जी ने आंसुओं से ही अपनी प्यास बुझा ली थी। कौशल्या जी ने सोचा, पता नहीं मोहन जी किस हाल में होंगे, कहीं राम उन्हें मेरी टूटी हुई चारपाई ही सोने के लिए ना दे दे। उन्हें टूटी हुई चारपाई पर कैसे नींद आएगी। जिंदगी भर मोहन लाल जी और कौशल्या जी अपने बच्चों की खुशी के लिए मेहनत करते रहे और अब बुढ़ापे में उन दोनों की परवाह उनके बेटों को नहीं थी। कौशल्या जी को शाम के घर नींद नहीं आई और वो सोचने लगी, आखिर मेरी परवरिश में क्या कमी रह गई थी। अपने हिस्से की रोटी हमने अपने बच्चों को खिलाई, पहले इनकी प्यास बुझाई। जब भी मोहन जी कोई भी सामान बाजार से लाते तो पहले हम राम और श्याम को खिलाते थे, अगर बच जाता था तो हम खाते थे। पता नहीं ये ईश्वर हमारी कैसी परीक्षा ले रहा है।
कौशल्या जी को याद आया वो समय कि जब कभी भी राम और श्याम को किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी तो वो दोनों माँ के आंचल में लिपट जाया करते थे। तरह तरह के बहाने बनाकर वो चीज़ हासिल कर ही लेते थे। कौशल्या जी ही हमेशा उन दोनों की तरफ रहती थी और कभी अगर माँ अपने दोनों बेटों से रूठ जाती तो वो दोनों इतने भोले बनकर माँ को मनाते थे कि माँ दोबारा रूठना ही भूल जाती थी। हमेशा ही माँ ने उन दोनों की पसंद का खाना बनाया, उनके पसंद के कपड़े उन्हें पहनाए, उनकी हर एक इच्छा को पूरा किया। माता पिता ने राम और श्याम के लिए क्या कुछ नहीं किया। पढ़ाई लिखाई से लेकर खुद के पैरों पर खड़े होने तक बहुत मेहनत की। कौशल्या जी को वो भी समय याद आया जब शादी के सात सालों तक उन्हें संतान का सुख नहीं मिला था। उन दोनों ने हर जगह जाकर ईश्वर से मन्नतें मांगी, तब जाकर कौशल्या जी और मोहन जी के घर में जुड़वा बेटों राम और श्याम का जन्म हुआ। बेटों के जन्म पर माता पिता ने खूब खर्चे किए। राम और श्याम भी अपने माता पिता से बहुत प्यार किया करते थे। पूरी कॉलोनी में राम और श्याम की बड़ी प्रशंसा होती थी, क्योंकि स्कूल में भी हमेशा वो अव्वल रहते थे। स्कूल से लौटने पर माँ के आंचल में छिप जाना, खाना ना खाने का बहाना बनाना, अपनी प्यारी सी बातें करना। कौशल्या जी ने सोचा सब कहाँ चला गया। बहुओं के आते ही बेटों का स्वभाव भी बदलने लगा। पहले तो कौशल्या और मोहन जी को लगा कि उनके बेटे ना समझ हैं, धीरे धीरे उन्हें समझ आ जाएगी, लेकिन दिन ब दिन घर के हालात बिगड़ते गए। सब कुछ उनके बेटे अपनी मर्जी से करने लगे। माता और पिता से बात करना उन दोनों ने छोड़ दिया। मोहन जी तो अपने बेटों से कुछ नहीं कहते थे। वो अक्सर अपनी पत्नी कौशल्या को समझाते थे कि देखो, अब बच्चे नए ज़माने के हैं, इन्हें अपनी मर्जी से ज़िंदगी जीने दो, इनके मामले में दखल ना दो, उसी में ही भलाई है। अब हम बूढ़े हो गए हैं, अगर हम इनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं रखेंगे तो ये हमें छोड़कर अलग हो जाएंगे। लेकिन कौशल्या जी ने अपने पति की ये बात नहीं मानी। कौशल्या जी सोचा करती थी कि राम और श्याम मेरे बेटे हैं, क्या मैं इन्हें सही गलत के लिए डांट भी नहीं सकती। जब एक दिन कौशल्या जी से रहा नहीं गया तो उन्होंने राम और श्याम को बुलाकर कह दिया कि तुम लोगों की मनमानी इस घर में नहीं चलेगी। घर में क्या हो रहा है हमें तो पता ही नहीं होता। तुम्हारी पत्नी कब मायके चली जाती हैं हमें तो भनक तक नहीं लगती। अब तुम लोग अपनी पत्नियों को समझा देना कि यहाँ रहना है तो हमारी मर्जी से रहें, नहीं तो अपने मायके चले जाएं।
राम और श्याम को माँ की ये बातें अच्छी नहीं लगी और वो दोनों अपने अपने कमरों में चले गए। समय के साथ साथ माँ और पिता की राम और श्याम से दूरियां बढ़ने लगी। आए दिन दोनों अपने माँ और पिता से झगड़ते तो उनके माँ और पिता अपना मकान दूसरों के नाम लिख देने की बात किया करते थे, लेकिन किसी के माता पिता ऐसा नहीं करते, क्योंकि बेटा भले ही कुपुत्र हो जाए किंतु माता कभी कुमाता नहीं होती और ना ही पिता कुपित होता है। धीरे धीरे राम और श्याम में झगड़े बढ़ने लगे। अब दोनों में बंटवारा हो गया। कौशल्या जी और मोहन जी की तबीयत भी खराब रहने लगी। दोनों बेटों ने मिलकर माँ और पिता को बांट लिया, वो भी पंद्रह पंद्रह दिन के लिए। घर के बीचों बीच दीवार बन गई। वर्षों से साथ रहने वाले माता पिता को जब एक दूसरे की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, तब उनके कुपुत्रों ने उन्हें अलग अलग कर दिया। कौशल्या जी और मोहन जी भी साथ साथ रहने की जिद नहीं कर पाए। यही सोचते सोचते कौशल्या जी को नींद आ गई। सुबह जब शाम उठा तब उसे याद आया कि उसकी माँ ने रात में पानी मांगा था। वो पानी लेकर आया और माँ से कहने लगा, लो माँ पानी पी लो। लेकिन उसकी माँ तो चिर निद्रा में जा चुकी थी, यानी कौशल्या जी की मृत्यु हो चुकी थी। जब ये बात, जब ये खबर मोहन जी को मिली तो वो भी उठकर जोर से बोले, कौशल्या मैं भी आ रहा हूँ। और वो अचानक से गिर पड़े। ऐसा गिरे कि वो दोबारा उठ नहीं पाए। शायद ईश्वर ने उन दोनों को हमेशा के लिए अपने पास बुला लिया था, साथ साथ रहने के लिए। उनके दोनों बेटे और बहुएं समाज को दिखाने के लिए चीखे चिल्लाए जा रहे थे, लेकिन ईश्वर जानता था जिस दिन मोहन जी और कौशल्या जी के घर उनके कुपुत्रों ने जन्म लिया था, उसी दिन उन दोनों की मृत्यु हो गई थी। आज तो उन दोनों का केवल शरीर छूटा था। उनके बेटों ने तो जीते जी मोहन जी और कौशल्या जी को एक दूसरे से अलग करके मार ही दिया था। लेकिन ईश्वर ने अंतिम समय में भी उन्हें अपने पास बुलाकर उनके बेटे और बहू को ये बता दिया था कि उन्होंने माता और पिता को अलग करके कितना बड़ा पाप किया था। साध संगत जी, आजकल के कई बेटे इतने संवेदनहीन हो गए हैं कि उन्हें माता पिता की खुशियों की कोई परवाह ही नहीं है। जिस माता पिता ने उन्हें पाला पोसा, वो बेटे उन्हें अपने ही स्वार्थ के लिए अलग कर देते हैं। जिस उम्र में एक दूसरे के साथ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, माता पिता साथ में रहकर अपने दुख सुख बांटते हैं, उस उम्र में उनके बेटे उन्हें अलग कर देते हैं। क्या ये सही है? आपकी इस बारे में क्या राय है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.